कोई भी हमारे महापुर्श नशा करते थे क्या है बोलो नहीं करते थे तो हम भी नहीं करना है तो आज आज सब संकल पर लेकी जाएंगे कोई भी नशा नहीं करें यहीं संकल पहसा करना है और एक काम और करना है इस देश को गरीबी से भी मुक्त बनाना है देखो जीवन चलता है धर्म से और राष्ट चलता है धन से राष्ट में धन नहीं होगा निर्धन होगा राष्ट तो जीवन में कोई सुख नहीं हो सकता राष्ट में सुख समृद्धी नहीं हो सकता मैं यहां पिछने तीन दिनों से पूरे कलकत्ता में अलग अलग जगों पर जा करके पूरे कलकत्ता में घुम घुम करके सब को बता रहा था देखो हमको चतरमुखी विकास चाहिए आजकल चतरमुखी विनाश हो रहा चतुरमुखी विकास कैसे होगा ज़रा एक बात ये भी सुनो फिर आपको अगला प्रणायम करवा देने और ये सौब को पताना सब लोगों को पता है तीन तरह का करफसन होता है एक रिश्वत लेना दूसरा टेक्स का पैसा जमा नहीं कराना तीसरा टेक्स का पैसा जिसके लिए जमा किया था डेवलेट्मेंट के लिए विकास के लिए उसके धनकी चोरी का लेना बजट बना कुल के लिए बजट बना स्कूल को लिज इनिवर्शिटी के लिए बजट बना गरीमों को भोजन देने के लिए बजट बना गरिमों को मकान बनाने के लिए बजट बना देश का सुरक्षा के लिए हथियार खरी देने के लिए जो बिजली, पानी, सड़क के लिए बजट बनता है जो शिक्षा सास से सुरक्षा के लिए बजट बनता है बज़ेट बणाता है होस्पिटल में दवाईयों के लिए बज़ेट बनाता देश की सु्रक्षा के हत्यार खरीदने के लिए। उसमें सबको पता है। साथ के अंदर आज जो बज़ेट शिक्षा के लिए बनता है उसमें कितना करफसन है। मानि सरों शिक्षा अवियान से लेकर के के जो भी एजुकेशन के लिए बजट बने बच्चों का खाना देने के लिए और सम में से 80% बेइमान लोग का गए शिक्षा के लिए जो बजट बने वहाज साथ से के लिए पानी के लिए जो बुजट दिया था उसमे से पैसे खा गए, बिजली, पानी, सडक शक, विदेशों में आप भी गई होगे, हमने विदेशों में सडक देखे, एक भी घड़ा नहीं दिखा सडक में, पूरा हम अमरीका घूमे, कनाडा घूमे, ब्रिटेन में घूमे, जापान में घूमे, एक भी सड़क ऐसी नहीं मिली जहां पर घड़ा हो, और हिंदुस्तान में एक भी सड़क ऐसी नहीं मिली जहां घड़ा ना हो, यह घड़े कहां से आ रहे हैं, जो बजट बना सड़क के करोंधिनिये 100 करोंगे लगा उसमें भीस करोंगे एसिक एनुमा को हम गाए कि शिकषा सांस सरक्षा बिजली पणिया जो में उसमें उसमें संखे कि और रोटी का पना मकान रोटी के लिए बज़ट बना गरीबूं के लिए आजकल बज़ट बना हुआ है वे गरीब आदमें को खाना मिल जा इस ससे में वो गरीबूं का अनाज लूट लेते हैं एक एक ट्रक के उपर उनको 20-20-30-30 लाख रुपए मिल जाते हैं गरिबू का अनाज, वो खा जाते हैं, उफो, ये तो ब्रष्टाचार सब को पता है, तीन तरह का, एक रिश्वत लेना, दूसरा विकास का पैसा खा जाना, आम आदमी का हिस्सा का पैसा खा जाना, तीसरा, जो टेक्स जमा नहीं करना, इसमें भी बहुत गड़बड़ है, त इन तरह का, ये चोथा तरह का व्रष्टाचार लोगों को पता ही नहीं, ये वो बता रहा हूँ, उससे ये देश नर्क बनाए, जरह सुनो, एक मिनट की बात है, हमारे देश के अंदर, नेच्रल रिसोर्सेज, करीब-करीब, दस हजार लाख करोड रुपे के हैं, डेढ़ हजार लाख करोड तो अभी मैं बता रहा हूँ, दो चीजों का बज़ट, अभी जो हमारे पास में प्राक्रटिक संपधा है, करीब साधे-्नो सो लाख करोड रुपे का हमारे देश के अंदर, कोल्ड रिज़र है, और करीब फ़ज़ पन सो लाख करोड रुपे क हमारे पास में आइरन करी जर्व है और इसमें से ही करीबे 300 लाग करोर पे बेमान लोग खा चुकी है और ये आगे इनको नहीं रोका तो इसको भी खा जाएंगे जो बचा हुआ ये तो दो आइरन और कोईल के बारे मैंने बता है ऐसे हमारे दिश के अंदर ये नक्सरवादी भी उसी में लोटने में लगे माववादी भी इसी को लोटने में लगे करेफ्ट पॉलिटिशन्स करेफ्ट विरोक्रेट्स और करेफ्ट कोर्परेट के लोग ये चारों मिलकर के लोटते है और ये चोथी लोट हो रही है इसे मिनाश हो रहा है देश का आप तक जो लूटा है उनसे लूटा हुआ पैसा वापस लेना है और आगे से कोई हिंदुस्तान को लूट ना सके ऐसी विवस्था ऐसी कानून ऐसा सिस्टम हिंदुस्तान में बनाना तो ये भी इस पुरे देश को समझाना और बहुत बहुत दोनों हाथ ही बरकंदों पर रख लीजेगे चलिए अभी एक बार आपको सुक्षम रहम करा है कि अब आज वहे हम भी बताना है और आज देक्षा भी देनी है और आपसे ये रोल सुक्षम रहम कर लिया करो पढ़ा है उनके बीच में जरा और से मेरी बात को सब अपने देश को भी बचाना है फिर पुरी दुनिया को भी बचाना है बहुत कुछ करना है मैंने कर जो बात कहीं फिर उसके उपर वापस आता हूं एक बार बटरफ्लाई कर लीजी भस्तिर का कपाल भाती बाहिये प्रनायम उज्जाई अनुलोम ब्लोम भामरे उद्गीत पूरा करवाया इसमें दो प्रनायम सबसे ज़्यादा करने है कपाल भाती और अनुलोम मिलोम कपाल भाती अब पूरा हो गया अब अनुलोम ब्लोम आपसे करवाना है कल मैंने कहा कि हमने उन रोगों को मिटाया है जिनकी पूरी दुनिया में कोई दवाना थी चे वो कैंसल चे वो हाट की बिमारी चे वो थैराड की बिमारी चे वो बीपी चे वो और दूसरे हैपिटाइटिस की बिमारी न्याकुलार्टिस की भिमारी पेंक्रीटार्टिस की भिमारी की वीमारी का क्योर नहीं था तो हमने आपको बताया आजो मिल करके यूग करो ओ है गायो मिल करके यूग करो को मिडा दिया आप रहाамен से और यहे अपको भी इसको not और शोध करने की ज़ूरत इसको बोलते हैं क्लिनिकल कंट्रोल ट्राइल साइंटिफिक रिशाच है उसको करने के लिए आपसे हमने कल आवान किया था एक बीमारी पर चलो अनुलोम बिलोम करो एक बीमारी पर रिशर्च होने से उस बीमारी से पिरित करोडों लोगों का लाब हो जाता है अब जैसे हमको पता है कि अनुलोम मिलोम प्राइम करने से आँखों का तस्मा हट जाता है कैट्रेक गुलकुमा दूर हो जाता है अनुग मिलों प म्राइम के करने से डेप्रेशन दूर हुजाता है। स्ट्रैश दूर हो जाता है। Epilepsy की प्रोब्लम दूर हो जाती है। माईग्रीन पेन की और हो जाता है। लेकिन इसकी उपरना भी क्नि कर के चीजू को जब हम दुनिया के सामने रखेंगे तो एक तो चीजी ज़्यादा क्लियर होंगी, पॉस्ट होंगी, पूरी दुनिया मानने लग जाएगी, जैसे आज डॉक्टर तो रहेंगे लेकिन डॉक्टर दवा नहीं लिखेंगे, फिर डॉक्टर कपाल बातिया नूलोम बिलोम लिख जाचा भी लिखते हैं ना, 500 mg की दवा खाना, 15 mg की दवा खाना, फैर भी लिखेंगे 15 मिनट का पाल भाति करना, 15 मिनट अनुलोम विलोम करना, हमको डोक्रों को नहीं खतम करना है, ये दवायों को खतम करना है, फ्रिक्स कैफसन में मेडिशन की बजाए प्रानयम आ जाए, ऐ हमारे संतों ने सदा जगत के कल्यान के लिए, उनके तन के रोग मिटाने के लिए, और भावबंधन छुडाने के लिए, सदा सदा से मारगदर्शन किया, हमारे पुर्वजों ने हमेजान दिया, और परिविश्व का भी मारगदर्शन किया, संत परमहितकारी, जगत में सं परमी और संतों के पास आकर के जो हम जियान पाते हैं उससे जियान को जीवन में अपनाना है और अपना कि निर्मान तो करना ही एक नई भारत का नई विश्व का नई युग का भी निर्मान करना है जिस जीवन में कोई विकार ना हो आदश जीवन हमारे ना बीपी ना शूगार ना खॉलेश्टॉर ना ओवसीटी ना अर्थ्राइटेस ना मन में किसी भी तर है की कोई विकार ना मन में कोई अंधकर आदर्श जीवन हमको बनाना है आदर्श परिवार बड़ों के इज्या छोटों से प्यार सबसे अच्छा व्यभार एक दूसरे को अपने से ज़्यादा चाहे ऐसा घर परिवार हो हमारा आदर्ष जिवन आदर्ष परिवार आदर्ष समाज जिस समाज में सब लोग प्यार महबत से रहते हूं एक दूसरे से कोई नफरत घ्रना न करते हूं वहर न करते हूं आदर्ष सर्ण वेबस्ता आदर्ष राष्ट का निर्वान करना है हूं योग भह निस से राष्ट घर्मता आत्म जागर यसे राष्ट जागर था आदर्ष